तो आज हम बनाने जा रहे हैं cold coffee with ice cream इसे हम बहुत ही कम समय में बिल्कुल restaurant style में बना सकते हैं यह बनाने में बहुत ही easy है तो चलिए स्टार्ट करते हैं cold coffee with ice cream मैंने यहां पर 3-4 टेबल स्पूम वार्ब मॉटर लिया है इसमें हम 3 टी स्पून कोफी डाल देंगे इसको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे कुछ इस तरह से अब हम एक मिक्सी में यह coffee का mixer को डाल देंगे मैंने यहां पर तक्रिवन 200 ml boiled क्यूँ ही ठंडा दूद लिया है इसको भी हम मिक्सी में डाल देंगे आठ से दस ice cubes टाल देंगे इसमें स्वादन उसर सक्कर लेंगे को जितना मीठा पसंद है उसी की हिसास से हम कम या ज्यादा सक्कर ले सकते हैं अब हम इसमें एक स्कूप वैनिला आइस क्रिम लेंगे पर इन सब को हम 30 से 40 से कंड तक ब्लेंड कर लेंगे हमने यहां पर अभी ब्लेंड कर लिया है अब हमें ग्लास को चॉकलेट सिरफ से डेकोरेट करेंगे इसे अंदर से अच्छी तरह से कोड कर लाना है अब कोई भी डिजाइन बना सकते हैं अब हम इसमें ब्लेंड की हुई कोफी को डाल देंगे अब हम इसके उपर एक्स कुक आइस्क्रीम दे देंगे इसके उपर थोड़ी सी और चॉकलेट सोस से डेकोरेट करेंगे अब हम इसके उपर ग्रेट की हुई थोड़ी सी चॉकलेट को डाल देंगे अब हमारा कॉल कॉफी बनके रेडी हो चुका है यह बिल्कुल ही आपको रेस्टरेंट जैसा टेस्ट देगा और इसे बनाना बहुत ही इसी है इसे आप घर पे जरो ट्राइ कीजिए और मुझे कमेंट में बताईए आपको कैसी लेगी एसे ही और मज़ेदा रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंट्स के साथ सेया कीजिए थैंक यू